घर के ही रखे हुए सामानों से आज आपको मैं नाश्ता बनाने की रेसिपी बताने वाली हूँ, जो मार्केट से बिल्कुल भी कम नहीं लगने वाली है। और नाश्ते में इसकी खास बात यह है कि ऊपर से ये बहुत ही crispy paratdar रहेगी और अंदर से भी इसका टेस्ट बिल्कुल ही परफेक्ट आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही टेस्टी और एक कप गेहूँ के आटे से और कुछ चीज़ें मैंने इसमें ऐड की है जिससे इस नाश्ते का स्वाद कई गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को जो काफ़ी टेस्टी होने वाली है। अगर आपने मेरे चैनल को कभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिए और नहीं भी करना चाहते हैं तो मेरे चैनल में एक बार नाश्ते की रेसिपी ज़रूर जाके देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो ये नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेने पड़ेंगे गेहूँ के आटे। जितना आपको बनाना है उसके अनुसार ले सकते हैं। अगर 200 ग्राम गेहूँ के आटे लिए हैं तो आपको 2 से 3 चम्मच आपको मैदा डालना है। अगर ऑप्शन है आपके पास मैदा है तो डाल सकते हैं, नहीं है तो उसके बिना भी बना सकते हैं। अगर सूजी है तो 1 चम्मच सूजी डाल लें, नहीं है तो छोड़ दीजिए। उसके बाद आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक और तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। 1 चम्मच मैंने डाला है जीरा ताकि इसमें अच्छा सा टेस्ट आए, बहुत ही शॉर्टकट तरीका है। और 1 चम्मच के करीब मैंने डाला है इसमें सफ़ेद वाला तिल। सफ़ेद तिल और जीरा डालने से एक फ़ायदा यह होगा कि इसका नाश्ते का जो लुक है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और टेस्ट भी। उसके बाद आपको मिर्ची पाउडर डालना है, थोड़ा सा मैंने धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा जीरा पाउडर डालना है, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर है, जो भी घर में मसाले हैं सिंपल वाले आपको उसे डालना है। और हो सके तो अगर आपके पास गर्म मसाला है तो ज़रूर डालिए, जैसे मैंने ये कंपनी का यूज़ किया है, अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिए। गर्म मसाला नहीं है तो चिकन मसाला है वो डाल सकते हैं, मटन मसाला है वो डाल सकते हैं, और नहीं है तो सिंपल पाव भाजी के मसाले, कुछ भी स्पेशल मसाले आपको थोड़ा सा ऐड करना है और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है। फिर एक कटोरी लेना है और कटोरी में लगभग 2 से 3 चम्मच मैंने बड़े चम्मच का यूज़ किया है और थोड़ा सा मैंने निकाल लिया है और इसे आपको सिंपल आटे की तरह आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना पड़ेगा। थोड़ा सा ये डो है वो थोड़ा सा आपको क्या करना है, टाइट अच्छी तरह से गूँथ लेना है और गूँथने से पहले मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है ताकि ये अच्छी तरह से crispy हो सके और paratdar ये खस्ता बन सके। और ये देखिए थोड़ा सा तेल डाल के मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और ये देखिए परफेक्टली मैंने अच्छी तरह से आटे को मिक्स करके तैयार कर लिया है। अब चलिए आगे की तैयारी कर लेती हूँ। तो मैंने 2 आलू को अच्छी तरह से कद्दूकस करके लिया है, उसमें मैंने प्याज डाला है, हरी वाली और लाल वाली मिर्च डाली है, स्वाद अनुसार नमक डाला है और जो मसाले थे जो मैंने पहले लिए थे वही मसाले को फिर से आपको डालना है। मसाले की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, आपको ज़्यादा तीखा और चटपटा पसंद है तो थोड़ी मात्रा आप बढ़ा सकते हैं और थोड़ा सा कम पसंद है तो थोड़े से आप कम भी कर सकते हैं, आपके ऊपर है। और ये देखिए सभी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिक्स करने वाली हूँ और सभी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। और ये देखिए जो आटे मैंने बचा के रखे थे 2 से 3 चम्मच, उसमें मैंने पानी ऐड किया है। पानी ऐड करने से क्या हो जाएगा, अच्छी तरह से इसको बैटर के रूप में बना लेना है। ये क्या करेगी, आपको नाश्ते में क्रिस्पीपन लाने का ये काम करेगी और तेल भी इससे बहुत ही कम सोखते हैं। अगर कभी इस तरह के नाश्ते नहीं बनाए हैं तो ज़रूर बना के देखिए। और उसमें भी मैंने डाल दिया थोड़ा सा तिल ताकि अच्छा सा लुक आए। और ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है। अब चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो जो गेहूँ के आटे हैं अच्छी तरह से जो मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिए थे उसे मैं 2 भागों में बांटने वाली हूँ और बहुत ही बड़े आकार के मैं रोटी के शेप में बनाने वाली हूँ, ताकि ये नाश्ता बनाने में शॉर्टकट पड़े और बहुत ही आसान तरीके से आप ये नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। और मैंने बहुत सारी नाश्ते की रेसिपी डाली है, अगर शॉर्ट वाले मेरे वीडियो नहीं देखे हैं ना तो ज़रूर जाके देखिए। तो एक मेरे रोटी थोड़े बड़े हैं, एक मेरे छोटे हैं, तो क्या करना है, दोनों को आपको बराबर मात्रा में कर लेना है ताकि नाश्ते जब बनाए तो कोई भी गड़बड़ ना हो, कोई भी दिक्कत ना हो। और आप देख सकते हैं रोटी से थोड़ा सा आपको पतला बेलना है। उसके बाद आलू को जो स्टफिंग बनाए थे उसे आपको चारों तरफ अच्छी तरह से फैला के लगा देना है। अगर आपके पास कोई चटनी है और आप थोड़ा सा आप स्पेशल खाना चाहते हैं तो इसमें चटनी भी आप ऐड कर सकते हैं। पहले चटनी को लगाना है, उसके ऊपर आपको आलू को अच्छी तरह से सेट कर लेना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से चारों ओर आपको फैला लेना है। बहुत ही शॉर्टकट तरीका है और एक ही बार में आपके छः से सात पीस आराम से बन के तैयार हो जाएंगे। जितना बड़ा आप बनाएंगे उतना ज़्यादा पीस बनेगा और बहुत ही शॉर्टकट तरीका है। और ये देखिए चारों ओर मैंने आलू को अच्छी तरह से फैला दिया है। फिर एक और रोटी लेना है आपको और रोटी को क्या करना है, इसके ऊपर अच्छी तरह से पैक कर देना है। ये देखिए बहुत ही सिंपल तरीका है और एक भी आपके जो लेयर है एक भी नहीं खुलने वाले हैं इस तरीके से अगर बनाएंगे तो। तो चारों ओर अच्छी तरह से मैंने सील कर दिया है। उसके बाद आपको लेने हैं चाकू या फिर पिज्जा कटर है तो उसे भी आप ले सकते हैं और इसे आपको क्या करना है, अच्छी तरह से बीच से कट्स कर देना है। जैसे मैं कट्स कर रही हूँ उसी तरह कट्स करिएगा। क्या होगा, इसे कट्स करने में आपको आराम होगा और कोई भी शेप बड़ा छोटा नहीं होगा। ये देखिए बीच से फिर से मैंने कट्स कर दिया है। तो गोल वाले को चार कोन में मैंने अच्छी तरह से कट कर दिया है। उसके बीच से फिर से आपको एक कट्स लगा देना है। बहुत ही अलग सा डिज़ाइन मैं बनाने वाली हूँ और ऐसे मैंने बहुत सारी डिज़ाइन की रेसिपी डाल रखी है। अगर मेरे चैनल में आपने नहीं देखा है तो अनेकों वेराइटी की आपके नाश्ते की अलग अलग वैरायटी आपको देखने को मिल जाएगी। और ये देखिए मैंने अभी फ़िलहाल के लिए चार अच्छी तरह से कट कर लिया है और ये साइड वाले मैं अभी छोड़ रही हूँ। जैसे जैसे मैं बनाती रहूँगी वैसे वैसे कट्स करते रहूँगी। घोल को मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया था क्योंकि मैंने थोड़े से गाढ़े लग रहे थे और इसे मैंने बड़े वाले बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया ताकि इसे अच्छी तरह से डिप करने में आराम हो। एक टुकड़े को अच्छी तरह से आपको सामने लाना है और अच्छी तरह से तीनों साइड से इसे अच्छी तरह से फोल्ड कर देना है। एक साइड से किया मैंने, ये देखिए तीनों साइड से इसी तरह आपको फोल्ड कर देना है। एक भी बेटर आपके नहीं निकलने वाले हैं। तो बस एक को मैंने कर दिया है, ये दूसरा है, दूसरा भी मैंने इसी तरह कर दिया है। आप चाहे तो काले वाले तिल या अजवाइन या कलौंजी जो भी चाहते हैं आप आराम से इसके ऊपर लगा सकते हैं। उसके बाद आपको जो गेहूं के आटे अच्छी तरह से मैंने घोले थे ना, बस उसमें अच्छी तरह से डिप करना है और इसे आपको गोल्डन फ्राई होने तक अच्छी तरह से इसे सेक लेना है। पाँच से छः घंटा ये आराम से आपके crispy रहेंगे। इसे कम फ्लेम कर देनी है आपको गैस की, उसके बाद आपको अच्छी तरह से सेक लेना है। बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल ही यूनिक सी रेसिपी पड़ती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। और तेल है, तेल एक भी गंदे नहीं होंगे। आप बिल्कुल भी टेंशन फ्री हो जाइए कि आलू की स्टफिंग निकलेगी या फिर और कुछ निकलेगा या फिर तेल ज़्यादा सोखेंगे, बिल्कुल भी नहीं सोखने वाले हैं और मज़ेदार आपका crispy सा टेस्टी सा नाश्ता बन के तैयार हो जाएगा। तो इसी तरह सभी को अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी सा आपका नाश्ता बन के तैयार हो चुका है।